चलिए तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Lokesh sir academy YouTube channel पे और आप देख रहे हैं current affair की सीरीज़। अगर आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगी, वहां पर आप लोगों को फर्स्ट जनवरी का current affair मिल जाएगा। आज हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं वो है second January current affair and it is presented by me Lokesh Khavle. दोस्तों जैसे ही क्वेश्चन आप लोगों के सामने आएगा आप लोगों को सबसे पहले इसको पॉज करना है, उसके बाद में अपना सही जवाब जो है उसको मार्क कर लेना है। आखिरी में आप लोगों को बताना है कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर ये, सौ टेस्ट विकेट लेने वाले सबसे तेज भारतीय कीपर कौन बन गए हैं? Who become the fastest Indian keeper to take hundred test wicket? Option number एक महेंद्र सिंह धोनी, ऑप्शन नंबर दो सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन नंबर तीन ऋषभ पंत या और ऑप्शन नंबर चार विराट कोहली। तो चार ऑप्शन में से जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि ऋषभ पंत। चलिए तो इसके एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। तो भारतीय विकेट कीपर ऋषभ पंत हैं जिन्होंने अब सबसे तेज सौ टेस्ट विकेट ले लिए हैं और इतिहास में अपना नाम जो है वो भी दर्ज करवा लिया है। आप लोग जानते हैं सबसे सक्सेसफुल विकेट कीपर और सबसे सक्सेसफुल जो कप्तान है उसमें आ, गिना जाता है महेंद्र सिंह धोनी को। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो सोच रहे होंगे इसका जवाब जो है वो महेंद्र सिंह धोनी है, लेकिन इसका जवाब जो है वो है ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि ऋषभ पंत। यह उपलब्धि उन्होंने अपने छब्बीसवें विकेट सॉरी छब्बीसवें टेस्ट मैच में हासिल की है। इसके पहले पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने छत्तीस विकेट टेस्ट मैचों में पहले सौ विकेट लेने का खिताब जो है वो हासिल किया था और इन्होंने छब्बीस लगभग दस वे टेस्ट मैच विकेट पहले ही इन्होंने ही कर लिया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर ये, A R I I A ranking दो हज़ार इक्कीस में कौन सा आई I T संस्थान शीर्ष स्थान पर रहा है? ऑप्शन नंबर एक है हैदराबाद, ऑप्शन नंबर दो है I I T Delhi, option number तीन है आई I T Madras और ऑप्शन नंबर चार है नन ऑफ this. तो अटल रैंकिंग ऑफ इंस्टीट्यूशनल और इनोवेशन अचीवमेंट में दो हज़ार इक्कीस का जो संस्थान है वो है ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि आई I T Madras. अब थोड़ा सा हम लोगों को इसके एक्सप्लेनेशन को भी समझना होगा। तो A R I I A ranking दो हज़ार इक्कीस में जो आई I T Madras है वो शीर्ष स्थान पर रहा है। विश्व रैंकिंग में अगर हम लोग देखें तो आई I T Madras के बाद I I T Bombay, I I T Delhi, I I T Kanpur और आई I T Roorkee केंद्र द्वारा वित्त पोषित संस्थान श्रेणी में टॉप रहे। वहीं पंजाब विश्वविद्यालय राज्य और डीम्ड विश्वविद्यालयों की श्रेणी में ये शीर्ष स्थान पर भी रहा है। निजी विश्वविद्यालयों श्रेणी में Kalinga institute of industrial technology top कर रहा है। आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें से A R I I A ranking में आप लोगों को इसका फुल फॉर्म याद रखना है, जो कि Atal ranking of institutional and innovation achievement. Next question है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर ये, भारतीय तटरक्षक बल के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो एक appointment का क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने रखता ही हूँ। ऑप्शन नंबर एक है V S Patnia, option number B है S K Mahajan, option number तीन है आर के शुक्ला और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ this. तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए, मतलब कि वी एस पाटनिया। चलिए हम इसके एक्सप्लेनेशन देखेंगे अब। तो वी एस पाटनिया को भारतीय तटरक्षक बल का चौबीसवां प्रमुख नियुक्त किया है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है कि कौन से नंबर के प्रमुख है, चौबीसवें नंबर के प्रमुख हैं। आप देखेंगे flag officer V S Patnia ने defence service staff college New Delhi के नेशनल डिफेंस कॉलेज के पूर्व छात्र के रूप में योग्यता हासिल की थी। उन्होंने मद्रास विश्वविद्यालय से रक्षा और सामरिक अध्ययन में रास्ता परास्नातक की डिग्री प्राप्त रखी है या प्राप्त कर रखी है और वह एक योग्य हेलीकॉप्टर पायलट भी हैं। तो आप बोल सकते हो कि एक मल्टी टैलेंटेड पर्सनालिटी जो है वो है V S Patnia ji. Option number A इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर ये, किस देश ने वैश्विक रोबोटिक्स हब बनाने के लिए पंचवर्षीय योजना जो है वो लॉन्च की है? वैसे तो पंचवर्षीय योजना भारत में भी थी, इसको बंद करके फिफ्टीन ईयर विजन डॉक्यूमेंट जो है चालू कर दिया गया है और भारत में जो पंचवर्षीय योजना थी वह रशिया या फिर यू एस एस आर से प्रभावित थी। लेकिन यहाँ पर जो बात चल रही वो है वैश्विक रोबोटिक हब बनाने की। चार ऑप्शन आएंगे आप लोगों के पास। पहला ऑप्शन है वियतनाम, ऑप्शन नंबर बी है चाइना, ऑप्शन नंबर सी है रशिया और ऑप्शन नंबर डी है जापान। तो जैसे कि आप लोग बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा, मतलब कि चाइना। चलिए इसके एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। चीन देश ने वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक वैश्विक रोबोटिक हब बनाने के लिए पंचवर्षीय योजना जो है उसको लॉन्च कर दिया है। वहीं पे आप देखेंगे चीन के औद्योगिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अनुसार देश के रोबोटिक उद्योग में परिचालन परिचालन आय में लगभग इन चार सालों में बीस प्रतिशत से भी अधिक बढ़ोतरी होने का अनुमान लगा है। और आप लोग जानते हैं कि चाइना ऐसे भी एक मैन्युफैक्चरिंग हब है। पिछले साल चीन देश की परिचालन आय की अगर हम लोग बात करें तो वो सौ अरब युआन बन गई थी। और वर्ष दो हज़ार इक्कीस की विश्व की रोबोट रिपोर्ट के अनुसार रोबोटिक्स के मामले में दक्षिण कोरिया, सिंगापुर और जापान एशिया प्रांत या एशिया प्रशांत में शीर्ष तीन सबसे स्वचालित देश बन गए हैं। तो आने वाला जो समय है वो रोबोटिक्स का है और चाइना ने इसकी जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर दी है। देखना है अब इंडिया इसकी पहल कब करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये, सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाली पहली एशियाई टीम कौन सी बन गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं हिंट नहीं दूंगा आप लोगों को, लेकिन फिर भी आप इसका जवाब दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक है चाइना, ऑप्शन नंबर बी है रशिया, ऑप्शन नंबर तीन है इंडिया, ऑप्शन नंबर चार है जापान।
तो एक सम्मान की बात हम सभी लोगों के लिए, पहली एशिया टीम बन गई है इंडिया, जो कि सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीत गई है। सेंचुरियन एक छोटा सा स्थान है साउथ अफ्रीका का, वहाँ पर ये मैच हुआ था और साउथ अफ्रीका को हरा के ही भारत ने ये उपलब्धि को हासिल किया है। वही भारत सेंचुरियन टेस्ट में जीतने वाला पहला एशिया देश भी बन गया है, तो और इम्पोर्टेंट बात है ये तो। और अब तक देखेंगे पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान की टीमों ने यहाँ पर आए हैं, लेकिन सेंचुरियन में मैच कभी भी ये जीत नहीं पाए। तीनों मैच में टेस्ट सीरीज़ का पहला मैच सेंचुरियन में भारत और साउथ अफ्रीका के बीच में खेला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलकाता पुलिस के नए आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया? तो आज दो क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ में साझा किए हैं किसके अपॉइंटमेंट के। Who was appointed as a new commissioner of Kolkata police? चार ऑप्शन आएंगे आप लोगों के पास में। पहला ऑप्शन है Mukul Dev Rai, option number second है विनीत कुमार गोयल, ऑप्शन नंबर तीन है देवेश प्रसाद जैन और ऑप्शन नंबर चार है नन ऑफ this. तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि विनीत कुमार गोयल जी। चलिए तो एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं इसके। अब कोलकाता पुलिस के नए आयुक्त के रूप में विनीत कुमार जी को नियुक्त किया गया है। विनीत कुमार कोलकाता पुलिस के पूर्व आयुक्त राजीव कुमार की जगह लेंगे। राजीव कुमार गोयल को शारदा चिटफंड घोटाले की जांच की गड़बड़ी के मामले में जो केस सौंपा गया था उन्हें सुलझाने के लिए उन्हें महानिदेशक के पद पर नियुक्त कर दिया है। इसके अलावा सिलीगुड़ी में एस आर पी का पद संभालने वाले I P S Awadhesh पाठक को कोलकाता के जावतपुर मंडल के डी सी के पद पर नियुक्त किया है। तो नए नए पद हैं, नई नई नियुक्तियां हैं, माफ़ कीजिएगा पद जो हैं वो बहुत सारे हैं, नियुक्तियां बहुत सारी हैं, लेकिन हम लोगों को जो नया याद रखना है वो है विनीत कुमार गोयल जी का। तो ये आज के क्वेश्चन थे, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो आप लोग अपने दोस्तों के साथ में इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब कर लें Lokesh sir academy YouTube channel को और बेल आइकन को दबाएं, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास में है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Thank you.